नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 25 सितंबर 2022 के डेली News Analysis और एक दो साइंस और टेक की न्यूज़ है उनके बारे में भी बात करेंगे। संडे है आज तो न्यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं है, बट कुछ आप कह लो सिग्निफिकेंट न्यूज़ है, अच्छी न्यूज़ है। जैसे कि एक न्यूज़ है, ऑपरेशन मेघ चक्र चलाया है सीबीआई वालों ने, वो लोग जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी को प्रमोट करते हैं उनको रोकने के लिए। इस न्यूज़ को देखेंगे। उसके साथ साथ और कौन सी न्यूज़ है, तो क्योंझार जो डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा की, वैसे तो वो बहुत पैसे वाली डिस्ट्रिक्ट है, माइनिंग यहाँ दबा के होती है, लेकिन हेल्थ पैरामीटर्स यहाँ के बहुत हिले हुए हैं। ये क्या है, इसको देखेंगे। छत्तीसगढ़ के अंदर पारसा और केटे एक्सटेंशन ब्लॉक्स में कोल माइनिंग चल रही थी, काफी इसको लेके बवाल हुआ था। विनी सर ने वीडियो बनाई थी, उसका रेफरेंस भी दे दूंगा मैं आगे। लेकिन अभी इस कोल माइनिंग को रोकने का डिसीजन लिया छत्तीसगढ़ की सरकार ने। रिटर्न में कुछ नहीं निकला है, बट हेल्थ मिनिस्टर ने डिक्लेयर कर दिया है। इसको देखेंगे। एक जैन हेरिटेज साइट तमिलनाडु में सीतान वसल, इसके क्या करंट हालात है, इसको देखेंगे। पंजाब में क्यों फार्मर्स पैडी उगा रहे हैं, क्यों वो नहीं उगाना चाहते हैं बट फिर भी उगाने के लिए मजबूर हैं, इसको देखेंगे। लंपी स्किन डिजीज से रिलेटेड एक आर्टिकल है, लंपी स्किन डिजीज वायरस से रिलेटेड, इसको यहाँ पे देखेंगे। दो तीन और साइंस एंड टेक की न्यूज़ है, कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स तो आपको मिल ही जाएंगे, तो वो भी मैं इसके बाद एंड में एक्स्ट्रा ऐड करूंगा। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, इग्नोमिनी। इग्नोमिनी मतलब पब्लिक शेम और डिसग्रेस, बदनामी, कलंक, इसको आप बोलते हैं इग्नोमिनी। वीडियो पर लाइक और शेयर का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। GS paper 2, issues related to development and management of social sector services relating to health, education, human resources. Odisha की क्योंझार डिस्ट्रिक्ट पैसों के मामले में बहुत अमीर है, बट बच्चों की हेल्थ के मामले में बहुत ही बकवास है। सिर्फ बच्चों की हेल्थ नहीं, वुमेन हेल्थ में भी बहुत ही बेकार इसके हालात हैं। कुछ ही डिस्ट्रिक्ट्स हैं इंडिया के अंदर जिनके पास उतना पैसा है जितना क्योंझार डिस्ट्रिक्ट इन उड़ीसा में है, लेकिन उसके बावजूद भी क्योंझार डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा में सबसे ज्यादा स्टंटेड अंडरवेट चिल्ड्रन पाए जाते हैं, सबसे ज्यादा एनीमिक प्रेग्नेंट वुमेन जिनके खून में आयरन की कमी है। इस राज्य उड़ीसा की राज्य की 30 डिस्ट्रिक्ट में सबसे बुरे हालात किसी अगर एक डिस्ट्रिक्ट के हैं चाइल्ड हेल्थ और वुमेन हेल्थ में, खासकर एनीमिक प्रेग्नेंट वुमेन की बात की जाए, स्टंटिंग की बात की जाए, वेस्टिंग की बात की जाए, तो क्योंझार डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में तो सबसे ऊपर है और दुनिया मतलब इंडिया की भी सारी डिस्ट्रिक्ट में वन ऑफ द हाईएस्ट ही इसके बुरे हालात हैं। अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि स्पेशल न्यूबॉर्न केयर यूनिट जो है इस पर्टिकुलर क्योंझार डिस्ट्रिक्ट के हॉस्पिटल में, वहां पे 4 नए जो बच्चे पैदा हुए थे वो 48 घंटों के स्पैन में मर गए। ओके, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स का ये बोलना है 1 से 18 सितंबर के बीच में 13 नवजात शिशु जिनका जन्म हुआ था उनकी मृत्यु हो गई। क्यों? क्योंकि उनका वजन बहुत कम था, प्रॉपर तरीके से नूरिश नहीं थे, तो जन्म के बाद ही उनकी मृत्यु हो गई। तो इसको लेके इंक्वायरी कंडक्ट की गई चीफ डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर के द्वारा।
और चीफ डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर ने क्या बोला कि भाई हमने हर इंडिविजुअल केस फाउंडिंग को देखा है, जो बेबीज थे वो बहुत बीमार थे, हॉस्पिटल्स ने सारे नेसेसरी ट्रीटमेंट दिए हैं उनकी लाइफ को बचाने के लिए। ऐसा नहीं है कि मैनेजमेंट प्रोसेस में कोई कमी थी, हमने किसी को लेट एडमिट किया हो। हाँ, इन बच्चों को डिजीज थे, इस वजह से इनकी मृत्यु हुई है, हॉस्पिटल स्टाफ के नेग्लिजेंस के चलते मृत्यु नहीं हुई है, ये बोल रहे हैं चीफ डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर। हालांकि मैं बता दूं कि इस इवेंट के बाद चीफ डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर का ट्रांसफर भी हो चुका है। जो बच्चे मरे हैं उनके पेरेंट्स बोल रहे हैं कि हम इस प्रोब की फाइंडिंग्स को नहीं मानते, इनफ डॉक्टर्स ही नहीं थे, हमारे बच्चे बहुत देर तक बीमार अनअटेंडेड पड़े रहे, कोई डॉक्टर उनको देखने के लिए ही नहीं आया। तो पेरेंट्स ये बोल रहे हैं, डॉक्टर अलग बोल रहे हैं, हालांकि डॉक्टर का हो गया ट्रांसफर। सरकार के लिए, मिनिस्टरों के लिए सबसे आसान क्या होता है कि कहीं भी कुछ बवाल हो जाए, हाँ भाई ट्रांसफर कर दो। तो यहाँ डॉक्टर का ट्रांसफर कर दिया सीडीएमओ का, कहीं पर आईएएस का ट्रांसफर हो जाता है, कहीं पर आईपीएस का ट्रांसफर हो जाता है। तो किसी लड़की का रेप हुआ रात में, सुबह तक किलर्स मिले नहीं, एसपी साहब शाम को सो रहे थे, उनको पता ही नहीं रहा, नींद नींद में कांड हो गया, सुबह उठे पता चला एसपी साहब का ट्रांसफर ऑर्डर आ गया, उनको पता ही नहीं चला कि रात भर में हो क्या गया। तो मिनिस्टर्स के लिए, ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए सबसे आसान होता है कि जो ऑफिसर इंचार्ज उसको हटा दो, ताकि लोगों को लगे कि हाँ भाई कुछ तो किया ग्राउंड लेवल पे। अब 128 चिल्ड्रन, ठीक है ना, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर में जन्मे हैं। इन बच्चों की बात की जाए तो केवल दो या तीन बच्चों को छोड़ दो तो ज्यादातर बच्चों का जन्म, जो वजन है जन्म पे, वो है ढाई किलो, ठीक है ना। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से बर्थ पे अगर बच्चे का वजन ढाई किलो या उससे कम है, इसका मतलब बच्चा बहुत ज्यादा कमजोर है, बहुत ज्यादा डेफिशिएंट है न्यूट्रिएंट्स में, समझिए, उसका स्पेशल ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो उसकी मौत भी हो सकती है। और कुछ ऐसा ही हो रहा है, 128 बच्चे जन्मे हैं क्योंझार के कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स में इस महीने, जिसमें से दो या तीन को छोड़ दो तो ज्यादातर की जो वजन है वो ढाई किलो से कम है, कुछ का तो दो किलो से भी कम है। दो किलो तो बहुत ज्यादा कम हो गया। क्योंझार के पास पैसा बहुत है, क्योंझार की किटी में पंद्रह हजार करोड़ रुपए पड़े हुए हैं गवर्नमेंट वेलफेयर फंड्स के। अगर गवर्नमेंट वेलफेयर फंड खर्च करना आप पे आए तो पंद्रह हजार करोड़ रुपए पड़े हैं, उसके बावजूद भी हेल्थ इंडाइसेस क्योंझार के हिले हुए हैं। क्योंझार के अंदर तेरह दशमलव अड़तालीस लाख फैमिलीज है। ओके, एक मिनट, पूरे ओडिशा में तेरह दशमलव अड़तालीस लाख फैमिली है जहां पे स्टंटेड, वेस्टेड और अंडरवेट चिल्ड्रन पाए जाते हैं, एनीमिक प्रेग्नेंट वुमेन पाई जाती हैं। तो पूरे ओडिशा के अंदर लगभग साढ़े तेरह लाख, टू बी प्रिसाइज तेरह लाख अड़तालीस हजार ऐसी फैमिलीज हैं जहां पे बच्चे स्टंटेड हैं, वेस्टेड हैं, अंडरवेट हैं, एनीमिक प्रेग्नेंट वुमेन है। और उसमें से अंठानवे हजार नौ सौ अट्ठारह, ninety eight thousand nine hundred eighteen तो केवल केओंझार के हैं। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव के हिसाब से क्योंझार की 25.9 परसेंट वुमेन का जो बॉडी मास इंडेक्स है ना, वो राज्य उड़ीसा के एवरेज 20.8 परसेंट से ज्यादा। तो उड़ीसा में on an average body mass index women का जो डेफिशिएंट है वो 20.8 परसेंट वुमेन का है, लेकिन क्योंझार में लगभग 26 प्रतिशत वुमेन का बीएमआई इंडेक्स बिलो नॉर्मल है, 25.9 परसेंट। वहीं पे अगर एनीमिया की बात करिए तो पूरे उड़ीसा में एनीमिया का एवरेज है 61.8 परसेंट, लेकिन क्योंझार में है 74.7 परसेंट।
उड़ीसा सरकार के हिसाब से लगभग 5,525 गांव ऐसे हैं उड़ीसा के अंदर जो इजीली एक्सेसिबल नहीं, वहां पे पहुंचना बहुत मुश्किल है। ऐसे क्योंझार में 141 गांव हैं। क्योंझार की बात की जाए तो 26% iron ore reserves of the country Keonjhar में, तो 26% iron ore reserves of the country Keonjhar में। और क्योंझार के डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन में आठ हजार पांच सौ तिरासी करोड़ रुपए पड़े हैं, तो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन में साढ़े आठ हजार रुपए करोड़ रुपए पड़े हैं। वेलफेयर फंड्स के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए हैं। और उसके बावजूद अगर यहाँ पे बच्चे कमजोर पैदा हो रहे हैं तो अब आप समझ सकते हो कि जो माइनिंग हो रही है, जो कोल माइनिंग हो रही है आपकी क्योंझार के अंदर, उसका फायदा कुछ लिमिटेड लोगों को ही जा रहा है। कुछ अमीर अमीर होते चले जा रहे होंगे और गरीबों के ऊपर तो वैसे भी किसी का ध्यान जाता नहीं है। Odisha mineral bearing areas development corporation ने यह बताया है कि माइनिंग एक्टिविटीज के चलते जो फंड है उसके अंदर सात हजार करोड़ रुपया सबमिट किया गया है, लेकिन उसके बावजूद भी आप देखो तो माइनिंग का इंपैक्ट जो नीचे के तबके के लोग हैं उनके ऊपर सबसे ज्यादा आ रहा है, ट्राइबल्स के ऊपर, गरीब लोगों के ऊपर। उनके पास बेसिक एम्यूनिटीज भी अवेलेबल नहीं है और वहीं पे अमीर सरकार माइनिंग कर करके कर करके खूब पैसे कमा रही है। फिर अगली news, GS paper two, government policies and intervention, environment degradation, no coal mining in Parsa and Kete extension says Chhattisgarh minister. Chhattisgarh के हेल्थ मिनिस्टर टी एस सिंह देव ने बोला है कि जो पारसा और केटे एक्सटेंशन है, ये जो दो नए कोल ब्लॉक्स हैं हसदेव अरण्या रीजन में, इनको माइनिंग के लिए ओपन नहीं किया जाएगा। देखिए हसदेव अरण्या रीजन में एक मूवमेंट चल रहा था, हसदेव बचाओ आंदोलन। हसदेव फॉरेस्ट जो है सेंट्रल इंडिया के, वहां पे आदिवासी कम्युनिटी छत्तीसगढ़ की बवाल कर रही है कि कोल माइनिंग मत करो। इसके बारे में ऑलरेडी विनीत सर ने एक वीडियो बना रखी है, हसदेव, मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको इस पर्टिकुलर वीडियो का मतलब रेफरेंस मिल जाएगा। आप इस वीडियो को देख लीजिए तो आपको इवेंट समझ में आ जाएगा। अब यहां पे क्या है कि बहुत सारी माइंस हैं, पारसा और केटे एक्सटेंशन की बात की जाए तो वहां पे माइने हैं, कोयले की माइने, और कोयला की हमको जरूरत है, हम कोयला इंपोर्ट करते हैं तो हमारे देश के अंदर जो कोयला हम उसी को खंगाल लें, तो ये सरकार का टारगेट है, चाहे वो राज्य की सरकार का हो चाहे केंद्र की, लेकिन बवाल काफी हो गया। तो अभी रिसेंटली अगर आप देखो तो चीफ मिनिस्टर भूपेश बघेल साहब बहुत लंबे समय से कंसेंट नहीं दे रहे थे इस माइनिंग को रोकने के लिए, लेकिन अब जो हेल्थ मिनिस्टर हैं छत्तीसगढ़ के टी एस सिंह देव, ये बोल रहे हैं कि नहीं भाई, माइनिंग पारसा और केते एक्सटेंशन में नहीं होगी। ठीक है, माइनिंग और डिफॉरेस्टेशन जो हो रहा है इन ब्लॉक्स में, इसको लेके जो ट्राइबल्स हैं वो बड़ा लंबा जंग सी लड़ रहे हैं, मतलब बहुत लंबा प्रोटेस्ट कर रहे हैं। राज्य की सरकार ने फाइनल क्लियरेंसेस दिए थे और राज्य की सरकार बोल रही थी कि भाई जो माइनिंग ब्लॉक्स हैं तो केंद्र की सरकार के द्वारा लोकेट किए गए, तो अगर आपको बवाल करना है तो केंद्र की सरकार के सामने करिए। बट लोग तो बवाल करेंगे ना, उनको नहीं समझ में आएगा कि केंद्र की सरकार या राज्य की सरकार। लोगों को यह समझ में आ रहा है माइनिंग बंद करो, हमारा इलाका खराब हो रहा है, हमारे पेड़ मत काटो, तो फाइनली यहाँ पे अब छत्तीसगढ़ की सरकार डिसीजन ले रही है कि हम ब्लॉक्स कैंसिल कर रहे हैं। पारसा और केटे एक्सटेंशन में जो भी कोल ब्लॉक्स एलोकेट किए गए हैं हम उनको हटा रहे हैं। तभी अगर आप देखो तेईस जुलाई 2022 में छत्तीसगढ़ की लेजिस्लेटिव असेंबली ने एक प्राइवेट मेंबर रेजोल्यूशन पास किया और केंद्र की सरकार से बोला कि जो इकोलॉजिकल सेंसिटिव इलाका है छत्तीसगढ़ का, वहां पे कोई भी कोल माइनिंग ब्लॉक आप एलोकेट मत करिए। बहुत सारे विलेजर्स एक्टिविस्ट राज्य की सरकारों से कह रहे थे कि लोकल क्लियरेंसेस हटाओ, ठीक है ना। राज्य की सरकार केंद्र की सरकार के ऊपर फेंक रही थी, केंद्र की सरकार चुप थी। और अप्रैल 2022 में क्या हुआ कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने 300 पेड़ काट दिए Parsa east Kete Basan PEKB phase two को शुरू करने के लिए। पीकेबी फेज वन खत्म हो चुका है, पीकेबी फेज टू शुरू हो चुका है। ऑलरेडी इस इलाके को कोल माइनिंग के चलते अच्छा खासा नुकसान हो चुका है। तो जो नई माइनिंग शुरू करने के लिए पेड़ काटे जा रहे थे, उसके बाद लोग सड़कों पर उतर आए, सिटिंग होने लगी, बवाल मच गया, अच्छा खासा मैसिव प्रोटेस्ट हो गया। तो अब शायद राज्य की सरकार को समझ में आया कि भाई ठीक नहीं रहेगा। तो फेज वन पीकेबी का कंप्लीट हो चुका है। फेज टू चालू था पारसा केटे एक्सटेंशन में, जिसके लिए पेड़ वगैरह साफ किए जा रहे थे, फिर जमीन खोदी जाती, लेकिन उससे पहले राज्य की सरकार डिसीजन ले रही कि हम इस माइनिंग को होने नहीं देंगे। हालांकि अभी भी जो एजिटेशन प्रोटेस्ट करने वाले लोग हैं उनका यह बोलना है कि राज्य की सरकार रिटर्न में ऑर्डर निकाले, सिर्फ ओरल सबमिशंस को हम नहीं मानेंगे। वो ये बोल रहे हैं कि ये सरकारें ओरल सबमिशंस कर देती हैं और कुछ दिन तक चीजों को टाल देती हैं, बाद में फिर से माइनिंग शुरू कर देती है, तो हम ये नहीं बर्दाश्त करेंगे। फिर नेक्स्ट है भाई Sittanavasal a Jain heritage site in Tamil Nadu battles the element. GS paper one Indian heritage ancient settlements में न्यूज आपको काम आएगी। भाई एक छोटा सा विलेज है पुदुकोट्टई डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु में। यहां ये एक मेजर सेंटर रहा है जैन इन्फ्लुएंस का। क्रिश्चियन एरा शुरू होने से पहले, मतलब क्रिश्चियन एरा तो एक एडी आप समझ लीजिए, उससे 1000 साल पहले, मतलब 1000 बीसी के लगभग की बात हो रही है, तमिलनाडु के अंदर पुदुकोई डिस्ट्रिक्ट में एक छोटा सा विलेज था सीतान वसल। इस सीतान वसल में छोटे छोटे हिल्स हैं, हैमलेट्स हैं। यहां पे एक टेम्पल है अरिवर कोविल, इसको आप टेम्पल ऑफ अरिहाट्स बोलते हो। ये जैन्स थे एक्चुअली में। फिर यहां पे एजा डी पटम नाम के कैवन है जहां पे 17 पॉलिश्ड रॉक बेड्स हैं। बहुत सारी मेगालिथिक बरियल साइट्स हैं। नवचुनियाई टान है, एक स्मॉल माउंटेन लेक इसको बोलते हैं। तो एक्चुअली में जो हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है सीतान वसल नाम के इलाके का, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और हमें इसके हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस के बारे में पता भी है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इस साइट को मैनेज करता है। इस साइड में बहुत सारे यंगस्टर्स और स्किल एक्सकर्शन ग्रुप जाते हैं, इसका ध्यान वगैरह रखते हैं। सीतान वसल की बात करिए तो हिस्टोरियंस ने इसको one of the oldest inhabited areas बताया है डिस्ट्रिक्ट में, और एक समय पे ये जैन इन्फ्लुएंस का एक बहुत मेजर सेंटर हुआ करता था। तमिलनाडु में एकमात्र ऐसी जगह सीतान वसल जहां पे पंड्या पेंटिंग्स देखने को मिलती है। पंड्या डायनेस्टी मदुरई की एंशियंट डायनेस्टी थी साउथ इंडिया में। साउथ इंडिया में तीन डायनेस्टीज मानी जाती थी, पंड्या, चेरा, चोला।
ठीक है, सीतान वसल की आर्ट की बात की जाए तो पहली बार local historian S Radhakrishna Iyer ने 1916 में लिखी हुई अपनी किताब general history of Pudukkottai state में जो आर्ट थी आपकी सीतान वसल की, इसको डॉक्यूमेंट किया था। उसके बाद बहुत से रिसर्चेस की गई। French archaeologist Gabriel Jovier Dubreuil आए, फिर iconographer T A Gopinath Rao ने 1920 में इस सीतान वसल मॉन्यूमेंट की इंपॉर्टेंस के बारे में बताया। ये जो अरिवर कोविल की जो छत है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो सीतानवसल रॉक कट टेंपल है। इन टेम्पल्स के अंदर ऊपर आपको बहुत सारे फ्रेस्कोज मिल जाएंगे। ठीक है, अरिवर कोविल टेम्पल के सैंक्टम में छत के नीचे आपको एक तो ceiling of the sanctum, rock cut temple की जो सीलिंग है वहां पे आपको बहुत प्रकार की इमेजेस, अब यहाँ तो अब देखिए इमेजेस काफी खराब सी हो गई हैं, ठीक है ना, कुछ जगहों पे आपको प्लास्टर वगैरह निकलने मिल जाएगा। फ्रेस्को सेको टेक्निक को इस्तेमाल किया गया है। अजंता केव पेंटिंग्स के बाद अगर आप देखो तो फोर्थ टू सिक्स सेंचुरी में अजंता केव पेंटिंग की बात की जाती है जहां पे फ्रेस्को को इस्तेमाल किया गया। यहां पे सीतान वसल में भी फ्रेस्को को इस्तेमाल किया गया। फ्रेस्को में क्या होता है कि आप वेट प्लास्टर लगा देते हो और वेट प्लास्टर के ऊपर पेस्टिंग करते हो, वो जब सूख जाता है तो पेंटिंग बन के सामने आता है। लेकिन यहां पे वेट प्लास्टर नहीं लगाया जाता फ्रेस्को सेको टेक्निक में, बिना वेट प्लास्टर के यहां पे वॉल के ऊपर पेंटिंग की जाती है। तो ओवरऑल अगर आप देखो तो जो सैंक्टम है आपका पुदु, ये आपका सीतान वसल का जो अरिवर कोविल टेम्पल, इसका जो अर्ध मंडपम है, ये हमारी हिस्टोरिकल एंशिएंट आर्ट के बड़े ही जबरदस्त जीते जागते उदाहरण है। ठीक है, लेकिन अब प्रॉब्लम यहां पे बताई जा रही है। अगर आप देखो तो ये जो सीतान वसल जैन टेम्पल है, ये थोड़ा सा, या फिर कह लीजिए जैन हेरिटेज साइट है, थोड़ी खतरे में है। इसको प्रॉपर तरीके से ध्यान नहीं रख पा रहे हैं। इसके कुछ और हिस्टोरिकल फैक्ट्स देखते हैं। सीलिंग पे जो यहाँ पे आपको पेंटिंग नजर आ रही है ना, ये भव्यास को दिखाती है। भव्या मतलब आत्माएं, वो आत्माएं जिनको मोक्ष मिल चुका है, स्पिरिचुअल लिबरेशन मिल चुका है, वो मजे में घूम रही हैं। हालांकि ये जो आप कह लो जो इमेजेस हैं, ये इमेजेस बिल्कुल क्लियर नहीं, जो कि बहुत पुरानी है तो उचट रही है, तो इनको थोड़ा बहुत मैनेज भी किया जाता है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। तो कुछ कुछ जगहों पे प्लास्टर भी लगाया गया, तो वो प्लास्टर इन इमेजेस को पूरी तरीके से दिखने नहीं दे रहा है। लेकिन उस प्लास्टर को लगाना इसलिए भी जरूरी था क्योंकि नहीं लगाएंगे तो पूरी की पूरी इमेज बर्बाद हो जाएगी। फिर यहाँ पे अर्ध मंडपम पिलर्स में डांसिंग गर्ल्स की इमेजेस वगैरह हैं। फिर जो वरांडा के पिलर्स हैं जिनको महाराज ऑफ पुदुकोट्टई ने बनाया था नाइनटीन नाइंटीज़ में, कुदमिया मलाई से लाके, यहाँ पे जो कलर्स हैं प्लांट डाइस और मिनरल एलिमेंट जैसे कि lime lamp, black clay pigments को मिला के बनाए गए हैं। तो कुल मिला के हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस इस पर्टिकुलर जगह का बहुत है। कुछ पॉइंट्स आपको बता दिए। अब ये जो पर्टिकुलर जगह है सीतान वसल, ये एक टूरिस्ट सेंटर है। यहाँ पे चिल्ड्रन प्लेग्राउंड है, बोट हाउस है, तमिल हेरिटेज गार्डन है। इसके ग्लोरीज जा चुकी हैं। क्यों? क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं। तो बड़ी तादाद में टूरिस्ट आएंगे तो साथ में अपने साथ पॉल्यूशन लेके आएंगे, गंदगी लेके आएंगे। जो मंकीज हैं, जो टूरिस्ट खाना पीना लाते हैं, वो खाना पीना इधर उधर फेंक देते हैं। उन खाने पीने को खाने के लिए मंकीज खुलेआम यहाँ पे दौड़ा करते हैं।
कुल मिला के भले ही जैनिज्म के रिस्पेक्ट में तमिलनाडु के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है सीतान वसल, बट इस साइट को प्रॉपर तरीके से मैनेज नहीं किया जा रहा है, जिसके चलते धीरे धीरे करके खराब हो रही है। वैसे तो देखा जाए तो मदुरई और आरकोट डिस्ट्रिक्ट में जैनिज्म की सीतान वसल से बड़ी बड़ी साइट्स मिलती हैं, ठीक है, लेकिन तमिलनाडु के अंदर one of the best preserved example अगर जैन कैव टेंपल का कोई है तो उसमें वन ऑफ द टॉप पे आपका सीतान वसल आता है। पुदुकोट्टई डिस्ट्रिक्ट में 20 केव टेंपल है, ठीक है ना, याद रखिए पुदुकोट्टई डिस्ट्रिक्ट में 20 केव टेम्पल्स है। इन 20 केव टेम्पल्स में 19 शैवाइट और वैष्णवाइट स्ट्रीम्स के हैं, केवल एक जैन टेम्पल। हालांकि मैं आपको बता दूं कि सीतान वसल से बड़ी बड़ी जैन साइट्स हैं तमिलनाडु के अंदर, लेकिन सीतान वसल जो पुदुकोट्टई डिस्ट्रिक्ट में, पुदुकोट्टई डिस्ट्रिक्ट के 20 केव टेम्पल में एक अकेला केव टेम्पल है आपका सीतान वसल, जो कि जैन हेरिटेज से रिलेटेड है। यहां पे जो इंस्क्रिप्शन है ब्राह्मी में पाए जाते हैं, वताजुतु में पाए जाते हैं। ओवरऑल तीसरी शताब्दी के इंस्क्रिप्शंस हैं। अर्ली समय पे जैन के अंदर किस प्रकार की भाषा, किस प्रकार की हिस्ट्री को इस्तेमाल किया जाता था, उसकी भी हल्की फुल्की जानकारी हमको यहां पे मिलती है। कहां से? सीतान वसल से। फिर भाई GS paper two issues related children, operation Megh Chakra चलाया सीबीआई ने, 50 लोगों को पकड़ा गया चाइल्ड पोर्नोग्राफी को लेकर। 24 सितंबर 2022 को 20 राज्यों में 59 जगह पे छापे मारे सीबीआई ने, ठीक है ना। क्यों? ताकि वो लोग जो कि चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज मटेरियल को फैलाते हैं, सर्कुलेट करते हैं, शेयर करते हैं, उनको पकड़ा जा सके। इस ऑपरेशन का कोड नेम है Megh Chakra. Interpol Singapore special unit को कुछ इनपुट्स मिले, ये इनपुट्स मिले न्यूजीलैंड की अथॉरिटी से, ये इनपुट सिंगापुर की इंटरपोल यूनिट ने सीबीआई को फॉरवर्ड किए। आपको पता होना चाहिए कि इंटरपोल अगर इंडिया की किसी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी से कॉन्टैक्ट करेगी तो सीबीआई से करेगी। सीबीआई ने इस पर्टिकुलर इनपुट के बिहाफ पे एक्ट किया और ओवरऑल वो लोग जो कि चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज मटेरियल में इन्वॉल्व है, इनको यहाँ पे अरेस्ट किया गया है। बहुत सारे ऐसे इंडियन नेशनल हैं जो कि ऑनलाइन सर्कुलेशन करते हैं सीएसएम का क्लाउड बेस्ड स्टोरेज को यूज करके। 50 लोगों को यहाँ पे लगभग अरेस्ट किया गया है। हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, कर्नाटका, तमिलनाडु और तेलंगाना, यहाँ पे ये छापे मारे गए। शुरुआत में डिवाइसेस की प्रिलिमिनरी स्क्रूटनी हुई, साइबर फॉरेंसिक टूल्स को इस्तेमाल करके बड़ी क्वांटिटी में चाइल्ड पोर्नोग्राफी मटेरियल यहाँ पे पाया गया है। आप कह सकते हो सीबीआई लेड ग्लोबल ऑपरेशंस में वन ऑफ द बिगेस्ट जो फील्ड है जहां पे सीबीआई काम कर रही है वो है चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के केसेस में जो उल्टा सीधा पोर्नोग्राफी वाला मटेरियल सर्कुलेट करता रहता है, इसको रोकना, ठीक है ना। Various law enforcement agencies information को कोलेट करती हैं, उस सारी इंफॉर्मेशन को सीबीआई यहां पे एक्सेस करके केस को कंसोलिडेटेड तरीके से सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है। इंटरपोल से भी यहां पे इन्फो मिली है। और इस पहला ऑपरेशन नहीं है ऑपरेशन मेघ चक्र जो सीबीआई ने ऐसा चलाया, इससे पहले ऑपरेशन कार्बन भी चलाया था नवंबर 2021 में सीबीआई ने, जहां पे 13 स्टेट्स और एक यूनियन टेरिटरी में छापे मारे गए थे।
दो डजन केसेस रजिस्टर किए थे, 80 लोगों को अरेस्ट किया था सीबीआई ने। जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट यहाँ पे सीबीआई के द्वारा फाइल की जा रही है वो की जा रही है under the Indian Penal Code and Information Technology Act. क्यों? क्योंकि ये लोग अपलोड कर रहे हैं, सर्कुलेट कर रहे हैं, बेच रहे हैं चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज मटेरियल अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और ग्रुप्स के थ्रू। सीबीआई ने बाद में यह भी डिसाइड किया कि म्यूचुअल लीगल असिस्टेंट ट्रीटीज के थ्रू जिन जिन भी देशों के साथ इंडिया के अच्छे रिश्ते हैं और एमएलएटी है, उनके हम इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ऑनलाइन सेक्स ये जो मटेरियल है चाइल्ड पोर्नोग्राफी का, इससे रिलेटेड जो लोग हैं वो इंडिया के अंदर नहीं है, इंडिया के बाहर भी बैठे हैं। इंडिया के अंदर जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी बनती है वो सिर्फ इंडिया के अंदर नहीं देखी जाती, पूरी दुनिया में देखी जाती है। तो इनके लिंक्स फॉरेन की कंट्री के साथ भी जुड़े हुए हैं और ऑब्वियसली बात है सीबीआई खुलेआम जाके फॉरेन कंट्रीज में इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकती, तो वहां की अथॉरिटीज से हमको कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा और इंफॉर्मेशन निकालनी पड़ेगी। इंडियन नेशनल्स की बात की जाए, इंडियन नेशनल्स के अलावा बात की जाए तो पाकिस्तान में लगभग 36 लोग, कनाडा में 35, यूएस में 35, बांग्लादेश 31, श्रीलंका 30, अलग अलग देशों के कितने लोग ओवरऑल इस online proliferation of sexual material में इन्वॉल्व हैं, ये यहां पे ब्यौरा सीबीआई के द्वारा दिया गया है। 5000 ऑफेंडर्स को आइडेंटिफाई किया गया, 50 ग्रुप्स हैं और 100 कंट्रीज में बेस्ड हैं। Turkey, Poland, Sudan, South Korea, Uganda, Italy, Kuwait, Germany, Spain, Australia, Romania. तो बहुत बड़ा ऑपरेशन ही है। इंडिया के अंदर तो सीबीआई पकड़ सकता है, बट बाहर पकड़ना थोड़ा मुश्किल है। फिर अगली news, no viable options, farmers in Punjab forced to persist with paddy go against. देखिए GS paper three issues in agriculture में न्यूज आपको काम आएगी। रघुवीर सिंह तिरपन साल के फार्मर है। अब एक गांव है इनका पंजाब का मानीवाल गांव, 30 किलोमीटर दूर है लुधियाना से। ये अपनी दुख गाथा बता रहे हैं कि क्यों उन्होंने चावल की खेती छोड़ दी। इनका यह बोलना है कि इनके खेत के पास से निकलता है बुद्धा नाला और बुद्धा नाला बाद में जाके सतलज से जुड़ जाता है। ये नालाज बहुत हद तक पंजाब के इरिगेशन में, कल्टीवेशन में मदद करते हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि बुद्धा नाला में कुछ इंडस्ट्रीज के एफ्लुएंट्स जाके मिल रहे हैं और ये इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स उस पानी में मिले हुए हैं जो पानी इनके खेत के पास से निकलता है, और ओवरऑल उस पानी को अगर ये अपनी चावल की खेती में इस्तेमाल करेंगे तो खेती अच्छी होगी नहीं, क्योंकि गंदे पानी से अगर आप पौधे को उगाओगे तो पौधे में भी कुछ ना कुछ गंदगी पहुंचेगी। प्लस ओवरऑल ये जो पैडी कल्टीवेशन है इसको लेके भी पंजाब में बड़ी बहस छिड़ी हुई है। पंजाब के अंदर बहुत से लोग ये बोल रहे हैं और हम लोग भी बात करते हैं कि यार पंजाब एक वाटर डेफिशिएंट स्टेट है और जो राइस है वो एक वाटर गजलिंग क्रॉप है। एक किलो राइस को पैदा करने के लिए हजारों लीटर पानी चाहिए। तो इस कंटेक्स्ट में जब राइस को पैदा करने के लिए इतना पानी चाहिए होता है तो हम राइस को पैदा कर ही रहे हैं, क्यों ही रहे हैं, खासकर पंजाब जैसे स्टेट में जहां पे पानी की कमी है।
तो कुछ फार्मर्स क्या कर रहे हैं कि वो पोपलार के पेड़ उगाते हैं। एक पोपलार का पेड़ पांच से दस सालों में पांच कुंटल वुड देता है और एक कुंटल से 500 से 700 रुपए मिलते हैं। तो अपने खेतों में पोपलार के पेड़ भी बहुत सारे फार्मर्स ने लगा दिए हैं ताकि उसकी लकड़ी को बेच के पैसा कमाए। बट इन फार्मर्स का यह बोलना है कि लकड़ी बिकेगी कि नहीं बिकेगी इसकी कोई गारंटी नहीं है, कभी बिकती है कभी नहीं बिकती है, डिमांड पे डिपेंड करता है। प्राइवेट ट्रेडर्स एजेंट्स ने खरीद ली तो खरीद ली, नहीं खरीदी तो नहीं खरीदी। चावल को उगाने की बड़ी वजह पंजाब की फार्मर्स की है कि उसके ऊपर एमएसपी है, सरकार चावल खरीद ही लेती है। अगर कोई दूसरा पौधा ये फार्मर्स उगाएं और उसको सरकार खरीद ले तो वो उस चीज को उगाएंगे, लेकिन चूंकि इनको पैडी से, चावल से एश्योरेंस मिलती है इसलिए चावल ज्यादा उगाते हैं। पंजाब के फार्मर्स का यह बोलना है कि हम राइस को उगाना कम कर देंगे अगर हमें ये एश्योरेंस दी जाए कि हम जो दूसरा क्रॉप उगा रहे हैं उसके लिए आप हमें एमएसपी दोगे। हमें भी पता है कि राइस उगाने से ग्राउंड वाटर डिप्लीट होता है, ठीक है ना, ओवरऑल स्टबल बर्निंग होती है, ये सब एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाता है। The farmers of Punjab are fully aware of it, लेकिन at the same point of time farmers of Punjab का भी एक जेन्युइन कंसर्न है कि if not rice then what. एक और प्रॉब्लम है, पैडी उगा उगा के उगा उगा के जो जमीन है ना वो जमीन खराब हो गई है, जो मड है ना, जो सॉइल है ना, वो बहुत हार्ड हो गया है। तो उस हार्ड सॉइल में अगर आपको फिर वीट उगाना है तो उसको तोड़ने के लिए आपको स्पेशल ट्रैक्टर्स लाने पड़ते हैं, उससे इनपुट कॉस्ट बढ़ जाती है। तो ज्यादा चावल उगाने से जो सॉइल की क्वालिटी है वो भी गड़बड़ा रही है, प्लस आसपास का जो पानी है वो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी के चलते गंदा हो गया, तो इस गंदे पानी से भी सॉइल की हेल्थ गंदी हो रही है। तो ओवरऑल ये जो अनसस्टेनेबल और अनप्लान्ड तरीके से पंजाब में एग्रीकल्चर चल रहा है, ये एग्रीकल्चर को नुकसान पहुंचा रहा है। उसके बावजूद आज भी जितना इंडिया के अंदर राइस पैदा होता है ज्यादातर पंजाब से आ रहा है। अगर आप देखो तो 881.32 लाख मैट्रिक टन्स पैडी प्रोक्योर किया गया ऑनगोइंग खरीफ सीजन में as of 31 August this year, जिसमें से 125.48 लाख मैट्रिक टन पंजाब से आया। अगर आप पंजाब की बात करो तो जो भी हमारी एफसीआई की ग्रेनरीज, उसमें जितना भी आप कह लो ग्रेन वगैरह फूड ग्रेन्स भरा हुआ है, चावल गेहूं ज्यादातर पंजाब से आ रहा है। इक्कीस, इकतीस दशमलव तैंतीस lakh hectares of land Punjab के अंदर पैडी कल्टीवेशन का है। एक किलो चावल उगाने के लिए 5000 लीटर, एक किलो गेहूं उगाने के लिए 2500 लीटर पानी लगता है। तो ये जो वाटर इंटेंसिव क्रॉप है राइस, इसको हटाने के लिए क्या किया जा सकता है? डॉक्टर अजमेर सिंह ब्रार जो कि प्रिंसिपल एग्रोनॉमिस्ट है पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की, इन्होंने बोला है कि भाई देखिए वाटर शॉर्टेज तो हो रही है, ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है ग्राउंड वाटर का, और ये पैडी कल्टीवेशन के लिए सबसे बड़ा थ्रेट है। तो बेटर ये रहेगा कि पैडी के अल्टरनेटिव्स को प्रमोट किया जाए, जैसे मेज हो गया, कॉटन हो गया, फ्रूट्स हो गया।
और अगर सरकार फार्मर्स को एश्योर्ड सपोर्ट दे मेज, कॉटन और फ्रूट्स को लेके, तो नो डाउट फार्मर्स यहां पे ये चीजें उगाएंगे। फजलिका नाम की जगह है पंजाब के अंदर, इसको कैलिफोर्निया ऑफ पंजाब कहा जाता था। यहां पे जबरदस्त variety of cotton, fruits, grain वगैरह उगाए जाते थे। लेकिन आज की डेट में वहां पे फजलिका में जो भी फार्मर कॉटन, फ्रूट, ग्रेन उगा रहा है, जब उसकी फसल तैयार हो जाती है तो उसको उसको बेचने में हालत खराब हो जाती है। क्लियर है ही नहीं कि फसल बिकेगी कि नहीं बिकेगी। कॉटन की दो मिल थी फजलिका में, वो भी वहां से हटा ली गई। कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया भी कभी कभी कॉटन खरीदती है, कभी कभी नहीं खरीदती। सब कुछ मार्केट इकोनॉमी के बेसिस पे काम करता है। तो फार्मर्स भी क्यों कॉटन उगाएंगे? फार्मर को जब ये पता ही नहीं है कि जब उनका कॉटन उग जाएगा, रुई उग जाएगी, उसके बाद वो बिकेगी कि नहीं बिकेगी, तो जब आपकी बिकने की गारंटी नहीं होती, आदमी फिर चीजों की पैदावार रोक देता है। तो इसीलिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि जो अल्टरनेटिव क्रॉप्स हैं, अगर कोई फार्मर उसको उगा रहा है तो उसमें मदद की जाए उस फार्मर की। पंजाब के अंदर एक मुहिम चलाई गई है कि फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, कॉटन्स वगैरह को उगाया जाए, इसको इकोनॉमिकली वायबल बनाया जाए। बट इंटरनेशनल मार्केट में चीजें इतनी सस्ती मिल गई कि इकोनॉमिकली वायबल है ही नहीं। इसको शुरुआत में इकोनॉमिकली वायबल बनाने के लिए सरकार से मदद लगी। सरकार कह रही कि ऑलरेडी गेहूं, वीट इन सब पे दे तो रहे एमएसपी, अब क्या सब पे एमएसपी देने लग जाए? तो सब अपना रोना लेके बैठे हैं और एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा। फिर साइंस एंड टेक से रिलेटेड एक कह सकते हो न्यूज है कि सी टर्टल की पोचिंग पिछले एक डिकेड में तीस परसेंट कम हुई है। अगर आप देखो तो 1990 से लेकर 2030 के बीच, 2020 के बीच में 30 सालों में 11 लाख सी टर्टल्स बिके हैं ब्लैक मार्केट में। सी टर्टल्स का आपके लोग बहुत से यूजेस हैं, लोग खाते भी हैं इनको, और भी कुछ साइंटिफिक यूजेस में इनके इनपुट्स, इनके बॉडी टिश्यूज इस्तेमाल किए जाते हैं। हालांकि 2010 से लेकर 2020 के बीच में जो सी टर्टल की पोचिंग है वो 30% घटी है, तो एक अच्छी न्यूज है यहाँ पे। बेटर ये रहेगा कि पूरी तरीके से इनकी इलीगल पोचिंग को रोका जाए। फिर अगली न्यूज है Mars rover Perseverance collect four rock samples. जुलाई से लेकर अब तक नासा का जो परसिवरेंस रोवर है जो कि मार्स पे है, वो सेडिमेंट्री रॉक्स के चार स्लिम कोर्स को खंगाल रहा है। एक ऐसी जगह जहां पे एक समय पे मार्स पे रिवर डेल्टा हुआ करता था, वहां पे रॉक्स को इकट्ठा किया जा रहा है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की स्टडी की जा रही है, कैसे वो अर्थ के लिविंग बींग्स के साथ एसोसिएट किए जा सकते हैं, कैसे सैंपल मार्स से लेके आया जाए, इस स्टडी का किस प्रकार से ओवरऑल फ्यूचर एंडेवर्स में, स्पेस एंडेवर्स में या फिर जमीन में अगर मिनरल्स इस्तेमाल करना हो मार्स का किस प्रकार से इस्तेमाल होगा, इन सब चीजों की पूरी खोज यहाँ पे ये जो नासा का रोवर परसिवरेंस है वो कर रहा है। अगली न्यूज जीएस पेपर थी science and tech evolution of LSD, lumpy skin disease. देखिए लंपी स्किन डिजीज एक वायरल डिजीज है, वायरस से कॉज होती है और कैटल को अफेक्ट करती है। यहाँ पे आप गाय देख रहे हो, गाय की स्किन के ऊपर किस प्रकार के धब्बे पड़ गए, इसको आप बोलते हो लंपी स्किन डिजीज। पहली बार ये डिजीज फैली थी जाम्बिया में 1929 में। ये होती है एक वायरस की वजह से जिसका नाम है एलएसडीवी, एलएसडी वायरस। ये पॉक्स वायरस है, जेनस कैप्री पॉक्स वायरस का। 1980 तक देखा जाए तो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में मल्टीपल आउटब्रेक्स हुए थे एलएसडी के, लंपी स्किन डिजीज के।
अगर अफ्रीका के बाहर की बात की जाए, ठीक है ना, तो first reports of infection outside Africa were in 1989। Africa में शुरू में बहुत फैला एलएसडी, 1929 में पहली बार जाम्बिया में पाया गया। अफ्रीका के बाहर सबसे पहले मिला इजराइल में 1989 में। ओके, 2016 में रशिया में पाया गया एलएसडी और बहुत सारी साउथ ईस्ट यूरोपियन नेशन में। इंडियन कॉन्टिनेंट में पहली बार, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पहली बार बांग्लादेश में 2019 में लंपी स्किन डिजीज का वायरस पाया गया। उसके बाद China, India, Nepal, Bhutan, Vietnam, Hong Kong, Myanmar, हर जगह पाया गया। तो अब अलग-अलग देशों में अगर एक वायरस फैल रहा है तो उसकी जेनोमिक सीक्वेंसिंग की जाएगी। आपने देखा है ना कोरोना वायरस का alpha variant, beta variant, delta variant, gamma variant, ये सारे वेरिएंट मिल रहे हैं। उसी प्रकार से एलएसडी वायरस के भी अलग-अलग जेनोमिक सीक्वेंस होंगे, वेरिएंट्स होंगे। तो पहला कंप्लीट जेनोमिक सीक्वेंस एलएसडीवी का, जिसको बोलते थे नीडलिंग स्ट्रेन, ये 2001 में पाया गया, ठीक है ना। इसको पहले आइसोलेट किया गया था केनिया में 1958 में। पूरी तरीके से जेनोमिक सीक्वेंस पहला 2001 में पाया गया। उसके बाद से लगातार देखा जाए तो अलग-अलग जेनोमिक सीक्वेंसेस को आइसोलेट किया गया स्टडी करने के लिए। अब अगस्त 2019 में एलएसडी के सस्पेक्टेड केसेस मिले ओडिशा में। पहला लैब कंफर्म्ड केस मिला नवंबर 2019 में। इंफेक्शन रेट था 7%, मॉर्टेलिटी थी कम। ये जो सीक्वेंसेस जीन्स के पर्टिकुलरली पाए गए 2019 में इंडिया के अंदर, ये कुछ कुछ हद तक केनिया के स्ट्रेन्स के साथ मिल रहे थे। लेकिन आया फिर जुलाई 2022 का समय, बहुत बुरी तरीके से ये एलएसडी फैलना शुरू हुआ, लंपी स्किन डिजीज फैलना शुरू हुआ गुजरात राजस्थान में, और फिर पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, बहुत जगहों पे फैल गया। अस्सी हजार कैटल मर गए इंडिया के अंदर। तो जब इतने बड़े स्केल पे लंपी स्किन डिजीज इंडिया में फैलेगा तो ऑटोमेटिकली उसकी जेनोम सीक्वेंसिंग होगी। सीएसआईआर आईजीआईबी की लैब ने इस वायरस के जीनोम सीक्वेंसेस को आइसोलेट किया और इससे यह पता चला कि भाई अगर देखा जाए तो दुनिया भर में अब तक 177 यूनिक म्यूटेशन पाए गए हैं। किसके? एलएसडी वायरस के। इसमें से बहुत से ऐसे म्यूटेशन थे जो कि इंडिया के एलएसडीवी इंफेक्शन में नहीं पाए गए। मतलब समझिए, पूरी दुनिया में एलएसडी वायरस के 147 म्यूटेशंस, 147 टाइप्स मिल रहे हैं, बट इंडिया के अंदर जो एलएसडीवी इंफेक्शन फैला है वहां पे कुछ ऐसे स्ट्रेन्स हैं जो पहले डॉक्यूमेंट ही नहीं हुए। इसका मतलब यह है कि ये वायरस इंडिया के जानवरों के अंदर इवॉल्व कर रहा है, अपने नए स्ट्रेन्स को डेवलप कर रहा है, और नए स्ट्रेन्स का जीनोमिक सर्वेलेंस करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि नए स्ट्रेन कितने खतरनाक है कितने नहीं खतरनाक है, इसको स्टडी करना पड़ता है। तो जरूरी नहीं कि जो स्ट्रेन पहले दूसरी कंट्रीज में एलएसडी वायरस के फैले थे वही इंडिया में फैले। इंडिया के जानवर के अंदर वो वायरस इवॉल्व कर सकता है, किसी दूसरे फॉर्म में सामने आ सकता है, और वो दूसरा फॉर्म थोड़ा कम डेडली भी हो सकता है और थोड़ा ज्यादा डेडली भी हो सकता है। इनफैक्ट इंडिया के अंदर एक ही जानवर में दो अलग-अलग स्ट्रेन्स देखने को मिले एलएसडी वायरस के।
और कोविड 19 ने हमको जीनोमिक सर्वेलेंस की इंपॉर्टेंस तो बताई दी है। तो इस प्रकार के वायरसेस जो कि लंपी स्किन डिजीज कॉज करते हैं, इनकी भी जीनोमिक सीक्वेंसिंग करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो कैटल है वो ह्यूमन लाइफ के साथ जुड़े हुए हैं। अगर कैटल की हेल्थ इफेक्ट होगी तो हमारी इकोनॉमी, ह्यूमन हेल्थ, वेलबींग, हर चीज़ पे इंपैक्ट आएगा। वो इंपैक्ट किस प्रकार का होगा इसके ऊपर अभी भी रिसर्च साइंटिस्ट कर रहे हैं। So thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों से लेक्चर को शेयर करें। Have a great day, good bye, ध्यान।